तो भाई xiaomi का जो HyperOS update है वो android 13 के साथ हमें देखने के लिए मिलेगा mi 11x के अंदर इंडिया में। और इंडिया के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ क्या कुछ फीचर्स मिसिंग रहेंगे। और भाई अगर आपके कोई डाउट्स हो ना वो आप कमेंट्स में ज़रूर से मेरे को लिख के बताना, और कौन सा डिवाइस आप यूज़ करें हो वो भी ज़रूर से मेंशन कर देना। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि mi 11x के HyperOS update में क्या कुछ मिसिंग रहेगा, क्या आपको मिलने वाला है एक्चुअल में, तो वो सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम कवर करने वाले हैं। तो वीडियो भाई काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल पे पहली बार आए हो, और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। देखो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ एक कस्टम HyperOS की रोम, और ये जो रोम है ना इसमें आपको यहाँ पर जो है ग्लोबल के ऊपर ये बेस्ड देखने को मिल जाती है एलीट HyperOS, और ये काफ़ी अच्छी रोम है। इसका रिव्यू चैनल पे मैंने अपलोड कर रखा है। अब इसके अंदर पता क्या है, इसमें चाइना वाले भी फीचर्स आपको मिल जाएंगे। मैंने चाइनीज़ वर्जन भी ट्राई किया है और ग्लोबल के भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मेन मेन चीज़ों की बात करेंगे, एलिमेंट्स की। सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके से रीडिज़ाइंड कंट्रोल सेंटर देखने को मिलेगा। यहाँ पे मी स्मार्ट हब वगैरह वाला फीचर मिलेगा जो आप इनेबल कर सकते हो। दूसरा चेंज यहाँ पर जो सिस्टम ऐप्स है ना उसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से जो है ग्लास का इफेक्ट देखने को मिलेगा। जो मेन्यूज़ हैं वो आप चेक कर सकते हो। कुछ इस तरीके से रीडिज़ाइंड एप्लीकेशंस आपको मिल जाएंगी, और ये सिर्फ गैलरी के अंदर नहीं मिलेगा, ये आपको हर जगह मिलेगा। और इसका जो वेदर ऐप है ना मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। I think इसके अंदर वेदर ऐप है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ना, मैं यहाँ पे कोई भी एक जो है सिटी को सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो इसमें आपको नए एनिमेशंस भी देखने को मिल जाएंगे जो कि आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। वैसे यहाँ पे जो है ये चीज़ ऑलमोस्ट सभी फ़ोन्स के अंदर है। और उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये जो सिस्टम के अंदर ग्लास वाला इफेक्ट है ना, ये आपको सभी ऐप्स के अंदर देखने को मिलेगा। सिस्टम ऐप्स बेसिकली रीडिजाइंड हो जाएंगे, नोटिफिकेशन पैनल में कोई नया चेंज नहीं मिलेगा। दूसरा सबसे बड़ा जो चेंज आपको मिलने वाला है ना वो यहाँ पे रहने वाला है लॉक स्क्रीन की कस्टमाइजेशंस। आप जैसे ही लॉन्ग प्रेस करोगे, अपना पासवर्ड एंटर करोगे, तो भाई आपको काफ़ी सारे जो है ऑप्शंस मिलेंगे। सबसे पहले तो क्लासिक वाला हुआ, दूसरा रोहम्बस वाला, तीसरा आपको मैगजीन, तो ये तीनों मिलेंगे क्योंकि ये हाई एंड डिवाइस है एंड ये कैपेबल है भाई, मैगजीन वाले भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। तीसरे चेंज की बात करें तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे जो है आप कटआउट को यूज कर सकते हो। हाँ ऑफकोर्स इसके लिए android 14 का सपोर्ट नहीं चाहिए, ये आपका android 13 में भी वर्क करेगा। और डायरेक्टली आप यहाँ पर जो है इसका बैकग्राउंड है ना उसको चेंज कर सकते हो, कुछ आपको चीज़ें डाउनलोड करनी होगी। और गैलरी के नए फीचर्स ऑफकोर्स आपको यहाँ पर मिलने ही वाले हैं। और उसके बाद अगर आप सेटिंग्स में जाओगे तो सेटिंग के अंदर आपको यहाँ पर थोड़े से एप्लीकेशंस में ना जो आइकॉन वगैरह थोड़े से अपडेटेड मिल जाएंगे। बैटरी के अंदर जो आपका ये ग्राफ वाला सेक्शन है ना, ये कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप चेक कर सकते हो। ये अपडेटेड रहेगा और ये चीज़ आपको यहाँ पर नई देखने को मिलेगी। उसके बाद अपडेटर है वो भी आपका चेंज हो जाएगा। लाइक अभी मेरे पास अपडेटर यहाँ पे प्रेजेंट नहीं, तो यहाँ पे आपका जो अपडेटर है, जो ये अबाउट सेक्शन है ना, ये भी थोड़ा रीडिजाइंड आपको देखने को मिलेगा।
तो ये मेन मेन मेजर चेंजेस है। अब मिसिंग क्या है उसकी बात करते हैं। सबसे पहला चेंज जो हमें मिलता है भाई ग्लो जो चाइनीज हाइपर ओएस होती है उसके अंदर वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन वाला, जिसके अंदर आपको ये कुछ यहाँ पर जो है फीचर्स मिलते हैं, ये सारा कुछ मिसिंग रहेगा। वैसे हाँ ट्वेंटी फिफ्टी फोर जो है हाइपर ओएस के वॉलपेपर ज़रूर मिलेंगे, वो आप थीम ऐप के अंदर जाके चेंज कर सकते हो। लॉक स्क्रीन में कोई चेंज नहीं मिलेगा, यहाँ पर ऑलमोस्ट चीज़ें सेम रहने वाली हैं। आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे ना, आई थिंक आप नंबर ऑफ नोटिफिकेशन आइकॉन्स को चेंज कर सकते हो, यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा अप टू थ्री का, तो ये चीज़ आपको नहीं मिलेगी। उसके बाद जो लेबल्स है ना उनको आप हाइड अनहाइड कर सकते हो, ये फीचर आपको मिलेगा। और कंट्रोल सेंटर का जो आपको ऑप्शन मिलता है वो मैंने आपको बता दिया। स्मार्ट हब को आप अपने अकॉर्डिंगली जो है कस्टमाइज़ कर सकते हो, अगर डिसेबल करना चाहते हो तो उसका भी ऑप्शन रहेगा। और जो लॉन्चर है उसके अंदर ज़्यादा चेंजेस नहीं मिलेंगे। बट एक चीज़ बता देता हूँ, यहाँ पे अगर आप देखोगे ये आपको android 14 वाले लेटेस्ट जो है हाइपर ओएस के एनिमेशंस देखने को मिलते हैं। ये सारे जो एनिमेशंस है ये मिसिंग रहेंगे क्योंकि मैंने ग्लोबल रोम को ट्राई किया है, उसमें ये चीज़ें मिसिंग है, इसका ध्यान रखना, ये आपको नहीं मिलेगी। नेक्स्ट एक सबसे बड़ा चेंज यहाँ पर जो xiaomi ने इंट्रोड्यूस किया था ये था, यहाँ पर मैं अगर आपको दिखाऊँ इसमें ये प्रेजेंट नहीं, ये है एडवांस्ड टेक्सचर्स को लेके भाई, ये आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। इससे ना थोड़ा ग्लास का इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। जो एडवांस्ड टेक्सचर्स है ना वो आपका ऑलमोस्ट सभी चीज़ों पे वर्क करता है, कुछ एलिमेंट्स वगैरह होते हैं ना, तो यहाँ पे वो चीज़ मिसिंग है और वो चीज़ आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी। उसके बाद अगर आप देखोगे साउंड एंड टच को, तो साउंड एंड टच के अंदर ना आपको एक चीज़ मिसिंग मिलेगी, जो यहाँ पे साउंड इफेक्ट का पहले वाला MIUI 14 का जो इंटरफेस है वो चेंज हो जाएगा, ये सेटिंग्स आपकी रहने वाली है और ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। तो यानी कि काफ़ी सारे फीचर्स रिमूव हो जाएंगे इस साउंड एंड टच वाले फीचर में से। अब दो बड़े चेंजेस जो भाई काफ़ी लोग जानना चाहते हैं। सबसे पहले तो क्या आपको यहाँ पर जो है गूगल गूगल डायलर मिलेगा या फिर मी डायलर, जैसे मेरे पास मी डायलर है तो भाई इसके अंदर ना आपको यहाँ पर जो है गूगल डायलर ही देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने ट्राई किया है ग्लोबल रोम को और उसमें गूगल डायलर था, तो आपको मोस्ट प्रोबेबली वहाँ पर भी गूगल डायलर ही देखने को मिलेगा। एंड नाइन्टी एफ पी एस में आप BGMI को प्ले नहीं कर सकोगे भाई, और आप सिक्सटी एफ पी एस तक ही आपके जो गेम प्ले वगैरह है वो लिमिटेड रहेंगे। अब एक और चेंज है भाई जो कि सिर्फ और सिर्फ android 14 के साथ मिलेगा, वो है फ्लोटिंग विंडो का। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, लाइक मैं क्रोम को ओपन करता हूँ तो अगर आप android 14 वाला कोई भी जो है हाइपरओएस रोम को यूज़ करोगे ना, वहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिल जाते हैं भाई। उसमें एनिमेशंस काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड हैं और उसमें ना काफ़ी सारे आपको फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। तो जो फ्लोटिंग विंडो का एक्सपीरियंस है वो हाइपरओएस के android 14 में थोड़ा बेटर मिलेगा एज़ कंपेयर टू android 13, क्योंकि जो android 13 का हाइपरओएस है उसमें MIUI 14 के ही आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे फ्लोटिंग विंडो के रिगार्डिंग।